तो यार मैं एक शर्ट वर्ट पहन के तैयार हुआ था कि मुझे शादी में जाना था और मेरा फेवरेट जो खाना है शादी में जाके वो है मटर पनीर। तो बड़ा खुश था कि भाई मटर पनीर जाके खाएंगे, लेकिन खबर ये आती है कि भाई लड़की जो है वो पनीर बनाने के वाले के साथ भाग गई। तो अब मटर पनीर खाना ही है तो अब घर पे हम लोग बनाएंगे मटर पनीर, क्योंकि मन तो इतना है। तो जोक सपाट, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ मटर पनीर की एकदम मार्केट जैसी रेसिपी की शादी जैसा आपको मटर पनीर घर पे कैसे मिलेगा और वही रेस्टो वाला टेस्ट, क्योंकि आप लोग ना बहुत सी बार डिस्कवर नहीं कर पाते हो या कुछ ऐसे एलिमेंट्स होते हो जो आप लोग मिस कर देते हो। तो मटर पनीर बनाएंगे आज हम लोग बिल्कुल मार्केट जैसे स्टाइल में। तो चलते हैं वीडियो में और बनाते हैं मटर पनीर। आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो दोस्तों से लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर जरूर करना रेसिपी। और अगर आप मेरी कोई रेसिपी ट्राई करते हो इंस्टाग्राम पर मुझे टैग जरूर कीजिएगा, उससे मुझे सपोर्ट मिलेगा। सबसे पहले हम लोग ना एक कढ़ाई ले लेंगे और उस कढ़ाई को गर्म करने के बाद हम उसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच के करीब तेल का इस्तेमाल करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे सरसों का तेल या फिर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब तेल के गर्म होते ही इसमें हम डालेंगे दो छोटे चम्मच के करीब jeera, और jeera जैसी आपका क्रैकल होना स्टार्ट हो जाए तो अब इस, इसमें हम ऐड करेंगे हमारे खड़े मसाले। तो यहाँ पे मैंने खड़े मसालों में इस्तेमाल किया है तेज़पत्ता, काली मिर्च और लौंग। तो आप ये तीन खड़े मसाले लिए और यहाँ पे लिया है दालचीनी का पाउडर लिया है मैंने। तो यहाँ पे एक पिंच दालचीनी का पाउडर लिया है मैंने। और इसके बाद हम यहाँ इसमें डालेंगे लहसुन और हमारी हरी मिर्च। तो यहाँ पे दो दो छोटे चम्मच मैंने लहसुन और हरी मिर्च काट करके ले लिए हैं। और यहाँ पे तीन चौथाई कप के करीब मैंने यहाँ पे ली है प्याज। प्याज भी मैंने बिल्कुल बारीक बारीक छोटी छोटी काट ली है। बारीक बारीक सब्जियों को काटने से क्या होता है, कुकिंग जल्दी हो जाती है, ज़्यादा डिले नहीं होता है। तो प्याज को हल्का ब्राउन करने तक हम लोग अच्छे से भून लेंगे और जैसी हमारी जो प्याज है वो ब्राउन होनी शुरू होगी तो यहाँ पे हम मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है दो बड़े चम्मच के करीब dhania powder यहाँ पे मैंने ले लिया है। इसके साथ साथ दो छोटे चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे red chilli powder लिया है। ये टोटली आपके ऊपर है कि आपकी जो मिर्ची है वो कितनी तीखी है। और एक बड़े चम्मच लिया है मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर। तो ये सब डाल करके इन्हें हम अच्छे चलाएंगे और मसालों को लगभग एक से दो मिनट के लिए भूनेंगे और इसमें डाल देंगे आधा कप पानी। अब हमें हमारे मसालों और प्याज को पानी में पकाना है। जैसे हमारे मसाले और प्याज पक जाए तो यहाँ पे मैंने एक कप के करीब टमाटर लिए हैं और टमाटर के साथ यहाँ पे मैंने डाल दिया है नमक। और नमक और टमाटर डालते ही हम इन्हें अच्छे से मिलाएंगे और इन्हें थोड़ी देर और पका लेंगे। तो नमक आप डालेगा अपने स्वाद अनुसार नमक लीजिएगा। Then अब हम लोग इसे पका लेंगे। यहाँ पे डालेंगे तीन चौथाई कप के करीब पानी और डालेंगे अब हम। और ये जब पक जाएगा और आपको लगता है कि इसका पानी सारा लगभग ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट बचा है पानी इसमें, तो हम तब इसे रोक देंगे पकाने से। लेकिन तब तक हमें इसे पकाना है और अच्छे जब ये पक जाए तो इसे हम बाहर निकाल लेंगे और इसे हम पीस लेंगे। इसे हम पीसना इसलिए ज़रूरी है ताकि इसके जो फ्लेवर्स है वो इंटैक्ट रहें और बहुत अच्छा ये टेस्ट करे। तो पीसते समय एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो भी आपके खड़े मसाले थे उन्हें निकाल लीजिएगा बाहर, तब इसे पीसिएगा।
तो यहाँ पे मैंने लिया है दो बड़े चम्मच तेल लिया है और यहाँ पे डाल रहा हूँ मैं तीन बड़े चम्मच के करीब बटर। तो सेम कढ़ाई लिए, कढ़ाई साफ़ आप चाहें दूसरी कढ़ाई भी ले सकते हैं, उसे साफ़ भी कर सकते हैं, लेकिन मैं सेम ही कढ़ाई इस्तेमाल कर लेता हूँ। देन इसमें हम डालने जा रहे हैं हमारी शिमला मिर्च। ये देखिए, ये ना बहुत ज़्यादा आपका फ्लेवर इन्हेंस कर देती है शिमला मिर्च अगर आप अपने मटर पनीर में डालते हो। ज़्यादातर लोग इसे अवॉइड करते हैं, लेकिन अगर आप डालोगे मटर पनीर में शिमला मिर्च तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। देन हम हम डाल रहे हैं यहाँ पे एक कप के करीब मैंने यहाँ मटर लिया है। तो मेरे पास है फ्रोज़न मटर, आप चाहें तो ताज़ी मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो फ्रोज़न मटर को मैंने आधे से पौना घंटा पानी में भिगो के रखा था, देन यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं। तो इसे अच्छे से हम लोग पका लेंगे शिमला मिर्च और मटर को हमारी मक्खन के साथ। तो ये जो प्रोसेस है ये थोड़ा ज़्यादा आप कह सकते हो देखने को नहीं मिलता है आज के टाइम में। लोग क्या करते हैं, प्याज टमाटर पीसेंगे, देन सीधा उसमें मटर डालेंगे और पका देंगे। और यहाँ पे हम डाल रहे हैं स्वाद के अनुसार नमक का हमने दोबारा इस्तेमाल किया है, थोड़ी सी डालेंगे क्योंकि हमारे मसालों में भी नमक है। तो अगर आप ऐसे मटर और हमारे शिमला मिर्च को भून करके इस्तेमाल करोगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा आपके मटर पनीर में, इस बात की मैं गारंटी ले सकता हूँ। देन हमें यहाँ पे डालना हमारे जो हमारा मसाला था प्याज और टमाटर का, उसका पेस्ट मैंने जो बनाया था ना प्योरे, वो मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूँ, उसे पीस लिया था जब। तो इसे पकने देंगे, जितना वो पक रहा है इतना हम ले रहे हैं एक फ्राइंग पैन और इसमें डाल रहा हूँ एक बड़े चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे तेल लिया है। आप चाहें तो घी या फिर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और 200 ग्राम मैंने पनीर लिया है और ये मैंने बारीक बारीक काट करके लगभग एक क्यूब्स में काट करके पनीर इस्तेमाल कर रहा हूँ और इन्हें हम ऐसे भून लेंगे, हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो इससे क्या होगा, इससे ना फ्लेवर इन्हेंस होगा आपके मटर पनीर का। और आप इन्हें दोनों तरफ से अच्छे से भून लीजिएगा, तब हम हमारे ग्रेवी में इसे डालेंगे। तो जितना ही पनीर आप इसे एक बाहर एक प्लेट में निकाल लीजिएगा और हम अपनी ग्रेवी देख लेते हैं कि यहाँ पे हमारी जो ग्रेवी है वो पक रही है। तो जितना हमारे अब हमारी ग्रेवी जो पक चुकी है लगभग सेवेंटी टू एट्टी परसेंट, इसमें हम डाल देंगे चिकन मसाला। ये ऑप्शनल है, आपका फ्लेवर इनहेंस होगा तभी डालिएगा। एक टीस्पून चिकन मसाला है और एक टीस्पून गरम मसाला है। साथ साथ थोड़ी फ्रेशनेस के लिए यहाँ पे हम डाल रहे हैं सौंफ का पाउडर, तो एक टीस्पून सौंफ का पाउडर है। और हल्का सा लाइट करने के लिए इस ग्रेवी को, ताकि मसाले गले में न लगे, इसलिए हमने डाली है मलाई। तो ढाई बड़े चम्मच के करीब मैंने मलाई ली है कि 2.5 टेबल स्पून मलाई है। आप चाहें तो अमूल की फ्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे ही आपका मसाला लगभग 90% आपको लग रहा है कि पक चुका है और उसका पानी भी कम हो चुका है, इसमें हम हमारा पनीर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हमारा पनीर सारा का सारा इसमें ऐड करके इसे मिलाएंगे और उसके बाद हमारा गर्मा गर्म मटर पनीर एकदम रेडी है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको सारे टिप्स और ट्रिक्स समझ में आए होंगे कि एक परफेक्ट मटर पनीर के लिए क्या चाहिए आपको, या क्या-क्या एलिमेंट्स है जो आपको ध्यान में रखने हैं, या किस-किस चीज़ की हेल्प से आप लोग परफेक्ट मटर पनीर अपने घर पे बना सकते हो। तो मिलता हूँ आपको इसी के साथ किसी नई इंटरेस्टिंग टेस्टी एक्साइटिंग रेसिपी में। तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर देना। और ऐसे ही लाता रहूँगा आपके लिए टेस्टी रेसिपी। और इंस्टाग्राम पर अपना एक्सपीरियंस शेयर जरूर कीजिएगा कि टैग कीजिएगा अपनी स्टोरीज़ में कि कैसे आपकी रेसिपी बनी। तो इसी के साथ बी सेफ, ईट हेल्दी।